ठीक है, the ultimate iron carbon diagram. अब जैसा कि आप देख रहे होंगे कि मैंने पीछे आयरन कार्बन के अलावे एक नया टर्म दिया है iron Fe3C, that is iron carbide diagram. Actually यही इसका नाम है, ठीक है। यहां पे कार्बन का जो, जो हमारा राइट साइड की जो लाइन होगी वो फिक्स होता है 6.67। मैं पहले भी बता चुका हूं कि आयरन के साथ कार्बन की मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी कितनी होती है, 6.67, मतलब उतना परसेंट से ज्यादा वो नहीं मिल सकता। अगर, अगर उसके आगे हम जाते भी हैं, स्ट्रक्चर अगर बन भी जाता है तो वो आपके किसी काम का नहीं है, इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से वो इररिलेवेंट होता है। तो स्टडी भी हम करते हैं 6.67 तक करते हैं, ठीक है। और 6.67 कार्बन परसेंट पे ना क्या मिल जाता है हमको, intermetallic compound, that is cementite. तो इसीलिए इसको आयरन कार्बन डायग्राम के साथ साथ हम लोग Fe, Fe3C diagram भी कहते हैं, ठीक है। तो हमारा जो राइट बॉक्स होगा, आप देख रहे हो राइट जो लाइन होगा, this will be your finally cementite Fe3C। और ये जो सॉलिड लाइन दिख रहा है ये हमारा क्या है, ये सीमेंटाइट के कंपोजिशन को बता रहा है, जो पूरे आयरन कार्बन डायग्राम में कहीं चेंज नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब यहां पे ना सबसे बड़ी बात है कि क्यों पढ़ते हैं आयरन कार्बन डायग्राम। तो सबसे पहले समझना है कि आयरन कार्बन डायग्राम भी एक तरह का phase diagram है ना, और आयरन कार्बन मिलके दो मुख्य रूप से एलॉय बनते हैं, एक स्टील बनता है, दूसरा Cast Iron बनता है, ठीक है। और ये दोनों इंजीनियरिंग एप्लीकेशन में सबसे ज्यादा यूज होते हैं, ठीक है। अब दोनों जब यूज ज्यादा होगा तो ऑब्वियस बात है अलग-अलग एप्लीकेशंस में अलग-अलग प्रॉपर्टी की हम चाहत रखेंगे, ठीक है ना। वही स्टील आपको शीट बनाना है तो लो कार्बन स्टील चाहिए, उसी स्टील से अगर आपको गियर बनाना है तो जनरली मीडियम कार्बन स्टील लेंगे, और उसी से अगर हमको टूल बनाना है कटिंग टूल तो एचएसएस लेंगे, हाई कार्बन स्टील लेंगे। तो अलग-अलग एप्लीकेशन में अलग-अलग कंपोजिशन। अब ये वेराइटी या ये फ्लेक्सिबिलिटी सिर्फ आयरन के पास है। रीजन फिर वही मैं बताऊंगा, एलोट्रोपिक स्ट्रक्चर और वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर, उसमें इतना ज्यादा वेरिएशन रहता है जिस कारण से उसके स्ट्रक्चर में बदलाव होता है, और स्ट्रक्चर जितना बदलेगा उतना ज्यादा प्रॉपर्टी बदल सकता है। अगर आप उसको कंट्रोल करोगे तो आपके हिसाब से प्रॉपर्टी में चेंजेस होगा। यही Material Science का मेजर कॉन्सेप्ट है कि if you change the micro structure property will automatically change. दोनों में कोरिलेशन है, ठीक है। तो अब ये है सबसे पहले। दूसरी बात, आयरन कार्बन डायग्राम जो है वो हमारा इक्विलिब्रियम डायग्राम है ना। जैसे आगे चल के मैं एक पढ़ाऊंगा T T T diagram, time temperature transformation diagram, ठीक है, जिसमें हम ऑस्टेनाइट को कूल करते हैं अलग-अलग मीडियम में, ठीक है। तो वहां पे देखोगे कि वो इक्विलिब्रियम डायग्राम नहीं होता, वो टाइम डिपेंडेंट डायग्राम है, और जो टाइम डिपेंडेंट हो गया कभी भी इक्विलिब्रियम नहीं होगा, वो नॉन इक्विलिब्रियम डायग्राम है। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन एक साथ पूछ देता है कि टीटीटी और Iron Carbon Diagram कैसे डायग्राम है, तो Iron Carbon Diagram हमेशा इक्विलिब्रियम डायग्राम होगा, टीटीटी हमेशा नॉन इक्विलिब्रियम होगा। अब इक्विलिब्रियम या नॉन इक्विलिब्रियम सिंपल कॉन्सेप्ट है। इक्विलिब्रियम का मतलब ही होता है स्टेट ऑफ बैलेंस, मतलब टाइम काफी लेगा, एक लंबे समय के बाद अगर चीजें स्थिति बैलेंस की स्थिति में आ जाती है तो उसे इक्विलिब्रियम बोलते हैं। तो इक्विलिब्रियम कहने का ही मतलब है कि वहां पे टाइम काफी ज्यादा है, स्लो चीजें हैं और वो स्टेबल हो गई है। और नॉन इक्विलिब्रियम का मतलब है कि वहां पे थोड़ा सा टाइम चेंज होने से बहुत ज्यादा चेंज हो जाएगा। जब टीटीटी डायग्राम पढ़ेंगे तो थोड़ा सा कूलिंग रेट अगर फास्ट कर देंगे तो मार्टेनसाइट बन जाएगा, और थोड़ा सा कम कर देंगे, स्लो कर देंगे तो परलाइट बन जाएगा, उसमें भी ग्रेन्स, कोर्स ग्रेन्स और फाइन ग्रेन्स बन जाएंगे। तो वहां पे टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां क्या है कि थोड़ा सा टाइम घटेगा बढ़ेगा, स्ट्रक्चर में कोई चेंज नहीं होगा। तो ये जो भी एक्सपेरिमेंटल डायग्राम है वो एक लंबे समय को टाइम फ्रेम को रख के उसमें जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है उसको ये बताया गया है। That's why it is equilibrium diagram. और टीटीटी नॉन इक्विलिब्रियम है क्योंकि उसमें एक एक सेकंड बहुत कीमती है। जितना ज्यादा फास्ट कूलिंग करोगे उतना ज्यादा हार्ड स्ट्रक्चर बनेगा। मार्टेनसाइट वही है, डिफ्यूजन लेस ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है। लेकिन वही परलाइट है ना, कोर्स ग्रेन और फाइन ग्रेन्स, ये क्या है, लॉन्गर कूलिंग टाइम को बताता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखना है कि ये हमारा क्या है, इक्विलिब्रियम डायग्राम है। फिर ये इसमें मेनली दो हमारे एलिमेंट प्रेजेंट है, आयरन और कार्बन। इसको आप एलिमेंट मत लेना, ये मैंने इसलिए बताया कि आप Iron Carbon Diagram में एक एक्सिस पे क्या करोगे, इधर आयरन का परसेंटेज मेंशन करोगे, एक तरफ कार्बन को करोगे ना। लेफ्ट हैंड साइड जनरली हम लोग, अ, आयरन को लेंगे और इधर कार्बन को लेंगे। कार्बन का मैक्सिमम लिमिटेशन कितना है, 6.67, ठीक है। तो उस, उस पॉइंट पे हमको चूंकि कंपाउंड मिल जाता है इसीलिए हम बोल देते हैं आयरन सीमेंटाइट डायग्राम या Fe, Fe three C diagram. But actual इसका ओरिजिनल नाम तो एलिमेंट पे ही होगा, चूंकि बाइनरी phase diagram है, आयरन है और कार्बन है, तो इसलिए इसको हम लोग ये बोलते हैं, आप Iron Carbon Diagram भी बोल सकते हो, और बोलते हैं अक्सर, हाँ यही ज्यादा यूज होता है। मैंने जान के आपको लिखा ताकि थोड़ा सा डिफरेंट आपको लगे ना, समझ में आए। चलिए ठीक है, अब हम लोग इसमें बात करेंगे, ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड बाइनरी phase diagram है। सबसे कॉम्प्लिकेटेड इसलिए क्योंकि इससे पहले कॉपर निकल सिस्टम आप पढ़ोगे या लेड टीन पढ़ोगे, ये सब हमारे फेज, अ, phase diagram में ये सब छोटे-छोटे रहते हैं पढ़ने के लिए, आपको उतना जरूरी नहीं है, उधर से उतने क्वेश्चंस नहीं आएंगे। तो ये सब सिंपल डायग्राम होते हैं, इसमें बहुत ज्यादा इनवेरिएंट रिएक्शंस नहीं होता है। यहाँ पे इसमें सबसे ज्यादा इनवेरिएंट पॉइंट्स मिलेंगे, इनवेरिएंट रिएक्शंस मिलेंगे। इनवेरिएंट रिएक्शन का मतलब है जहां पे फेज ट्रांसफॉर्मेशन आपको तुरंत दिखाई देगा।
ठीक है, तो वो आपको तीन यहाँ पे मिलते हैं, इसलिए मैंने सबसे पहले तीन लाइनें आप देख रहे होगे, ये तीन रिएक्शन के लिए ही तीन लाइन खींचा गया है। ठीक है, तो मैं आपको बता दूँ Iron Carbon Diagram में सबसे पहले वाई एक्सिस पे आप क्या ड्रॉ कर लोगे, टेम्परेचर। वाई एक्सिस पे हमारा क्या हो जाएगा, टेम्परेचर डिग्री सी में ऑब्वियसली। इधर हमारा एक्स एक्सिस होगा, that will be होगा वेट परसेंटेज ऑफ कार्बन ना। इसमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे हमको, जैसे कि मैंने बताया था लास्ट क्लास में 2% इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से और थ्योरेटिकली 2.1%, 2.1% कार्बन से इधर होगा। मान लेते हैं कि 2.1% लगभग यहां आता है, ठीक है, तो इधर से इधर स्टील हो जाएगा, इसके इधर क्या हो जाएगा, Cast Iron. और ये जो एक्सट्रीम पॉइंट मिलेगा यहां कितना कार्बन परसेंटेज होगा, that will be 6.67%। याद रखना है extreme point vertical line will be cementite, ये कंपाउंड बन गया है, ठीक है। इसके बाद का स्ट्रक्चर मैंने कहा रिलेवेंट नहीं है Engineering एप्लीकेशन में, क्योंकि Fe3C ही अपने आप में काफी हार्ड और ब्रिटल है, और हार्ड और ब्रिटल लोगों की जरूरत नहीं होती है Engineering एप्लीकेशन में, या समाज में भी जो बहुत खड़ूस होता है, एक्सट्रीम खड़ूस होता है, उसको समाज से डिसबार कर दिया जाता है, उसका कोई यूज नहीं होता। तो वही है, आपको Engineering एप्लीकेशन में आपको टफनेस चाहिए, डक्टिलिटी चाहिए, मेलेबिलिटी चाहिए, स्ट्रेंथ चाहिए, बहुत हार्डनेस और बहुत ज्यादा ब्रिटलनेस तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। ब्रिटलनेस में तो मतलब तुरंत टूट जाना, इसीलिए स्टडी यहीं तक लिमिटेड है हमारा, ठीक है। अब पहले थोड़ा सा तीन डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर को मैं पहले आपको बता देता हूं एक एक करके, फिर उसके बाद हम लोग तीनों इनवेरिएंट रिएक्शंस को वन बाय वन करेंगे। सबसे पहला जो आप जान रहे हो that is melting point 1539 degree C. तो फर्स्ट टेम्परेचर जो है आपका that will be the melting point, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद जो हमारा यहां टेम्परेचर है वो है 1493 डिग्री सी। अभी मैं पहले लिख दे रहा हूं क्योंकि जब ये लिख दूंगा और बताऊंगा लास्ट में तब सबका सिग्निफिकेंस समझ में आएगा। उसके बाद जो हमारे लिए टेम्परेचर इंपॉर्टेंट है that is nearly 1400, 1400 degree C. चलिए उसके बाद जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जो इधर से दिख रहा है that will be 1147 degree C. अब क्या है कि आप बुक पढ़ोगे तो किसी बुक में ये 1492 है, 1495 है, तो उसके लिए घबराना नहीं है, ठीक है। अलग-अलग बुक में एक दो डिग्री टेम्परेचर का वेरिएशंस मैंने भी कई बुक पढ़े हैं तो मुझे मिला है, बट घबराना नहीं, इसमें हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। और मैं आपको काफी रिलेवेंट बता रहा हूं। दूसरा जो हमारा यहाँ पे फिर एक जो टेम्परेचर मिलेगा वो मिलेगा 910 डिग्री सी, ठीक है। ये हो गया 1147, ये 910 और ये कहीं ना कहीं मिलेगा 727 डिग्री सी। एक मिलेगा 768 भी, बट उसका सिग्निफिकेंस सिर्फ मैग्नेटिक और नॉन मैग्नेटिक है, तो उसको अभी ड्रॉ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर एक बार ढेर सारी चीजों को ड्रॉ कर देंगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो एक एक करके धीरे धीरे हम लोग करेंगे। तो ये टेम्परेचर वेरिएशंस दे दिया। इधर हमारे लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिले परसेंटेज कार्बन पे, एक मेरे मेरा मिलेगा, ठीक है, थोड़ा सा इसको आगे बढ़ा दे रहे हैं 2.1%, इसको ले लेते हैं 0.83%, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक यहां पे आ जाएगा 4.3% और ये आता है 6.67, 6.68, 6.6, जो आपको लिखना है लिखिए, बहुत माइनर चेंजेस है, अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके से रहता है। ये दो तीन क्रिटिकल पॉइंट है। अब यहां पे सबसे पहला जो रिएक्शन होता है मटेरियल को समझना है कि हम ऊपर से चलेंगे, हमेशा ग्राफ जो है ऊपर से ड्रॉ करना, क्योंकि आपको पता है कि पंद्रह के ऊपर लिक्विड है, जैसे हमने कूलिंग कर्व में किया था, बिल्कुल उसी तरह नीचे आएंगे। और यही तरीका है Iron Carbon Diagram ड्रॉ करने का। बहुत गधे क्या करते हैं, नीचे से शुरू करते हैं, ठीक है, इधर से शुरू करेंगे, नहीं, आप दिमाग में एकदम यूनिफॉर्मली रखिए, दिमाग में बैठाइए, एकदम आपको काम आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले ऊपर से चलेंगे तो पंद्रह के ऊपर पता है कि क्या है इसका रीजन, लिक्विड रीजन है, और जनरली ये आयरन का है मेल्टिंग टेम्परेचर, लेकिन जब एलॉय बनेगा तो देखिएगा उसका टेम्परेचर कम हो जाता है, अभी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अब यहां पे तीन पॉइंट्स हमें मिलेंगे, ठीक है, मैं मार्क कर रहा हूं थ्री पॉइंट्स जो कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहला जो कार्बन परसेंटेज है वो है 0.1%, दूसरा है 0.18% और तीसरा है 0.55%, ठीक है। और यहीं से ये तीन टेम्परेचर लाइन ध्यान से देखिएगा, यहां पे तीन मिलेंगे, यहां पे ना, तो सबसे पहला जो रीजन हमारा बनता है, आपको पता है कि इसके ऊपर लिक्विड है और यहीं पे और पंद्रह के नीचे डेल्टा फॉर्मेशन हो जाती है, तो डेल्टा रीजन जो है डेल्टा फेराइट, वो बहुत छोटा रीजन होता है, वो कुछ ऐसा बनेगा। तो सबसे पहला जो रीजन आपका बना that will be delta region, ठीक है। उसके बाद यहां से यहां जो ग्राफ है वो कुछ इस तरह का है। तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं, देखेंगे बहुत। पहला जो पॉइंट है that will be 0.1%, मैं थोड़ा सा बाहर लिख रहा हूं 0.1%। दूसरा जो है that will be 1.8% बहुत सारे बुक में पॉइंट टू परसेंट भी लिखता है, और यहाँ पे आपको मिलेगा फिर zero point five five percent. अब पॉइंट फाइव भी बहुत बुक में आपको मिलेगा, इसलिए घबराना नहीं है, ये परसेंटेज उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। आप अगर पॉइंट फाइव भी लिखते हो तो सही है, वन पॉइंट एट की जगह two percent point two point sorry zero point one eight percent, okay okay ना दिस इज नॉट, हाँ zero point one eight percent, right right right, ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव। तो ये थोड़ा सा हमारा चेंज रहता है। ये जो स्ट्रक्चर बना दैट विल बी योर, तो ये जो फेज कहलाएगा, अभी मैं थोड़ा सा नाम कर रहा हूं तो आपको पता है कि ये रीजन प्योर रीजन है, that is called delta ferrite, ठीक है। अब इधर आते हैं, अब ये हमारा यहां पे एक रिएक्शन होता है, यहां पे एक रिएक्शन होता है, मैं थोड़ा सा मोटे लाइन से इसे कर रहा हूं। यहां पे जो रिएक्शन होगा that will be peritectic reaction, ठीक है। पेरिटेक्टिक रिएक्शन कहां पे होगा, चौदह सौ तिरानवे डिग्री सी पे, and what will be the composition, point one eight percent, point one eight percent, ठीक है। अब ये छोटा सा रीजन बन गया, तो तीन रिएक्शन है तो तीन सेगमेंट में डायग्राम हम लोग बनाएंगे और एक एक करके, तो नोमेनक्लेचर हम लास्ट में करेंगे। ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब जैसे ही मैंने कूलिंग कर्व में बताया था कि चौदह सौ के नीचे फुल फ्लेज में गामा मिलना शुरू हो जाता है, राइट, क्या मिलना लगता है, गामा, जिसे हम ऑस्टेनाइट बोलते हैं। अब यहां पे तो यहां से हमारा रीजन शुरू होता है, यहां से जो हमारा रीजन शुरू होता है वो शुरू हो जाता है, ध्यान से देखिएगा, गामा का। तो जहां पे पेरिटेक्टिक रिएक्शन है वहां से एक कर्व ड्रॉ करेंगे और यहां से पूरा लाइन स्ट्रेट कर देंगे, ठीक है। तो यहां से जो रिएक्शन होगा दैट विल बी योर, ठीक है, ये हमारा ये जो रीजन आ गया that will be your gamma region, gamma iron, ठीक है, जिसे हम लोग ऑस्टेनाइट भी बोलते हैं। तो ये इसका स्टेबल रेंज है, ठीक है, इस रेंज में ये अकेला सिंगल फेज में है। समझना है स्टेबिलिटी कब होगी, जब वो अकेला रहेगा। जैसे यहां छोटा सा डेल्टा है, इसका छोटा ही टेरिटरी है लेकिन अकेला है तो अच्छा है, लेकिन ये कंबाइंड फॉर्म में आएगा तब फिर वहां स्टेबिलिटी नहीं होगी, वो रेंज हमारे लिए यूजफुल नहीं होगा। अब कैसे होगा ध्यान समझना है। उसके बाद यहां से आप देखोगे कि ये जो लाइन पंद्रह सौ उनचालीस से आ रहा था ये यहां पे आएगा फोर पॉइंट थ्री परसेंट पे। ये एक बहुत क्रिटिकल पॉइंट है, तो यहां ये ग्राफ थोड़ा सा और ऐसे आएगा, ठीक है, और इसके बाद ये इस तरफ चला जाता है ना। तो आप देखेंगे, अब मैं रीजन को डिफाइन कर रहा हूं यहां पे, ठीक है, थोड़ा सा ये जो रीजन है हमारा ये फुल्ली लिक्विड रीजन है। ये जो रीजन आप देख रहे हो फुल्ली लिक्विड रीजन है, एल रीजन है। यही चीज मैं समझाना चाह रहा हूं कि प्योर आयरन का मेल्टिंग पॉइंट पंद्रह चालीस होता है। लेकिन आप स्टील बनाओ या Cast Iron बनाओ, अब देखो जैसे जैसे तुम इस तरफ आते जा रहे हो ग्राफ के दाहिनी तरफ कार्बन परसेंटेज बढ़ रहा है, तो 2.1% तक स्टील मिलेगा, उसके बाद क्या मिलेगा? Cast Iron. अब क्वेश्चन एग्जाम में आएगा कि Cast Iron का ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट होता है कि स्टील का। अब लड़का रटता है, रटना बिल्कुल भी नहीं है, ध्यान देना है। 2.1% जो देख रहा हूं मैं, जिसको मैं डी बार कर रहा हूं, आप देखेंगे ध्यान से 2.1% आप देख रहे हो, मैंने अलग कर दिया, दो रीजन बना दिए। 2.1% स्टील हो गया, Iron Carbon का कंपोजिशन, और 2% इधर क्या हो गया? Cast Iron. अब आप देखो यहां भी इस रीजन में आप देख सकते हो कि ये लिक्विड है, ये जो येलो लाइन आपको दिख रही है, this is liquid region. ये जो हमारा येलो लाइन लग रहा है, इसके ऊपर का जो क्षेत्र है, ठीक है, वो क्या है? पूरा लिक्विड है ना। तो आप देख सकते हो कि स्टील में ये लगभग जो है चौदह सौ तिरानवे के नीचे नहीं आ रहा, यहां तक है हमारा, राइट। तो इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा? यहां तक ये लिक्विड फेज, इसके बाद तो कंबाइंड फॉर्म होने लगता है। लेकिन यहां देखिए इस जगह पे जो 4.3% है कार्बन का ना, इस, इस पॉइंट पे, ठीक है, इस पॉइंट पे देखोगे कि यहां जो हमारा मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर अगर आप इसको ड्रॉ करोगे माइक्रोस्कोप से, यहां पे का अगर देखोगे तो कैसा दिखेगा? सिंपल लिक्विड जैसा दिखाई देगा, क्या कंप्लीट लिक्विड मिलेगा। तो कहीं ना कहीं ये कौन सा कंपोजिशन है? Cast Iron का है। तो Cast Iron का कम होता है, इसीलिए Cast Iron को आसानी से आप गला के उसको कास्टिंग कर सकते हो, क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट कम है। हम कास्टिंग जब करेंगे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में तो स्टील का करेंगे तो बहुत महंगा पड़ जाएगा। रीजन क्या है? इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ऊपर होता है, इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है? नीचे है, ठीक है। अब आप रीजन डिसाइड करो, सिंगल रीजन है, मैंने बताया था, एक तरफ सिंगल भारत है, एक तरफ पाकिस्तान है, बीच वाला रीजन क्या होगा? भारत प्लस पाकिस्तान, यही कॉन्सेप्ट है। इधर डेल्टा है, ध्यान से देखना है, इस रीजन में डेल्टा है, इस रीजन में डेल्टा है, इधर इस येलो के ऊपर, यहां पे येलो हो गया, मैं कलर चेंज कर रहा हूं ताकि आपको फील हो सके, ध्यान से देखना है। ये जो रीजन है, ठीक है, रेड लाइन के ऊपर, that will be your liquid, मैं थोड़ा सा बदल दे रहा हूं, ठीक है, ये पूरा लिक्विड रीजन है, रेड के ऊपर जो रीजन है आप देख सकते हो, that is your liquid region. ये लिक्विड हो गया, यहां पे लिक्विड हो गया, सॉरी देखो ध्यान से, ठीक है, देखिए ध्यान से, ये डेल्टा रीजन है, ये लिक्विड रीजन है, this is your liquid region, this is your delta region. तो ये बीच वाला रीजन क्या हो जाएगा बताइए, गेस करके बताइए। ये डेल्टा सिंगल है भारत, ये लिक्विड हो गया पाकिस्तान, बीच वाला क्या हो जाएगा? Bharat plus Pakistan. Can I write, can I write, थोड़ा सा रब करना पड़ रहा है, जगह कम है, तो अब कार्बन कंपोजिशन बाद में लिखाएँगे, पहले इसको रीजन को समझ लेते हैं। तो this will be region will be your delta plus liquid. ये जो रीजन आ गया क्या हो गया, डेल्टा प्लस लिक्विड। क्लियर है सबको? Delta plus liquid. अब ध्यान से देखना है, ये गामा का पूरा सिंगल रीजन है इस तरफ और ऊपर वाला लिक्विड है, ये बीच वाला रीजन क्या होगा बताइए, गेस करके बताइए। यस, ध्यान से देखना है, रीजन कैसे समझना है, ठीक है। ये लाइन, व्हाइट लाइन जो दिख रही है, इसके इधर पूरा सिंगल कौन है, गामा। गामा का एक छत्र राज है, और इस रेड लाइन के ऊपर कौन है, पूरा लिक्विड। लिक्विड पूरा सिंगल फेज है, गामा आयरन सॉलिड में है, सिंगल है, कंबाइंड नहीं है, सिंगल है। हम सिंगल को पकड़ेंगे। ये हो गया भारत, ये हो गया पाकिस्तान। ये रीजन क्या कहला जाएगा? Can I write gamma plus L? Can I say gamma plus L? Clear? चलिए उसके बाद ये इधर देखो पूरा लिक्विड है, इस रीजन में पूरा लिक्विड है, इधर लिक्विड है। ये दीवार क्या है? Can I say this is F three C ना, ये इधर है, इधर लिक्विड है, इधर एफ ई थ्री सी है। ये बीच का रीजन क्या हो जाएगा बताइए? बीच का रीजन क्या हो जाएगा? भारत प्लस पाकिस्तान मिला देंगे तो इसको लिख सकता हूँ मैं L plus F E three C. Clear है? L plus F E three C, लेकिन इस लाइन के ऊपर, क्योंकि इसके नीचे फिर कंपोजिशन चेंज होगा, ठीक है, इसके नीचे कंपोजिशन हमारा क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो ये आपने देखा, तो एक रिएक्शन यहाँ होता है, दैट इज पेरिटेक्टिक रिएक्शन। दूसरा रिएक्शन यहाँ होता है, लिक्विड को जब हम ट्रांसफॉर्म करते हैं तो यहाँ पे हमें एक स्पेशल कंपोजिशन मिलता है, ठीक है, L plus F E three C जो आप देख रहे हो, यहाँ पे हमारा लिक्विड को जब ठंडा करेंगे तो हमारा एक स्पेशल कंपोजिशन मिलेगा जिसे हम लोग लीडेबुराइट बोलते हैं। फिलहाल मैं बता रहा हूँ, आप मुझे बताइए लीडेबुराइट क्या होता है, कोई जानता है तो बताइए, उसको लास्ट में करेंगे। अब हम लोग आते हैं लास्ट रिएक्शन जो हमारा सबसे बचा है, थोड़ा सा बचा हुआ है, वो है यूटेक्टिक रिएक्शन। सॉरी, यू, ये हो गया यूटेक्टिक रिएक्शन 4.3% पे। अब हम लोग देखेंगे, वो देखें यूटेक्टॉइड रिएक्शन, राइट। अब यूटेक्टॉइड के लिए आपने देखा डेल्टा हो गया, गामा हो गया, तब किसकी बारी है? अल्फा की बारी है। अब किसकी बारी है? अल्फा की बारी है, ठीक है। अब ध्यान से देखना है, अब अल्फा आपको बताया था मैंने कि 910 के बाद इसमें बिहेवियरल चेंज आता है, 910 के बाद ये अल्फा होना शुरू हो जाता है। लेकिन अल्फा फेराइट जो है वो ऐसा सॉफ्ट बंदा है कि जिसमें कार्बन बहुत कम मिलता है, कार्बन उसमें इतना ज्यादा सॉफ्ट है, इतना ज्यादा सॉफ्ट है कि वो कार्बन को एडजस्ट ही नहीं करता है, बर्दाश्त ही नहीं कर पाता है, ठीक। कार्बन क्या है, कार्बन मिलेगा तो उसकी हार्डनेस बढ़ जाएगी, तो उसके लिए क्या है, अगर वो उसका जो नेचर है वो बहुत सॉफ्ट है, एक्सट्रीमली सॉफ्ट होता है फेराइट अल्फा आयरन, उसमें कार्बन तो ऑब्वियस बात है बहुत कम रहेगा। तो यहाँ से हमारा एक चेंज मिलेगा, तो यहाँ पे एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखोगे कि अल्फा का बहुत सूक्ष्म रेंज रहता है, that is maximum 0.025%। मतलब आप समझ सकते हो कितना कार्बन है। अल्फा में मैक्सिमम सोल्यूबिलिटी 0.025%, बहुत कम है, बहुत कम है। इसीलिए अल्फा जो होगा वो एक्सट्रीमली सॉफ्ट होगा, सीधी सी बात है। ये हमारा जो रीजन हो जाएगा that will be completely alpha, ठीक है। और यहाँ पे देखोगे ये मिलेगा 0.008%, ये तो और कम है, ये बहुत छोटा रीजन है। अल्फा का जो इकलौता रीजन है, मैं स्टेबिलिटी की बात कर रहा हूं। देखो ये डेल्टा का रेंज है जिसमें वो सिंगल रह रहा है, वो उसका स्टेबल हुआ, उसी से हम चेक करते हैं मैक्सिमम सोल्यूबिलिटी। ये गामा का पूरा भी दिखेगा आपको, अल्फा कितना छोटा है देख सकते हो आप, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दिखेगा कि 0.83% पे इस तरह से मिलेगा, यहाँ से फिर बिहेवियर इसका चेंज होगा, ठीक है। I guess complete है Iron Carbon Diagram, हमने बना लिया है ना। अब आप देख सकते हो ये अल्फा इकलौता रीजन है, ठीक है ना, ये अल्फा इकलौता रीजन है, ये गामा है। बीच वाला क्या होगा जल्दी से बताइए कमेंट करके, बीच वाला क्या होगा? ये इंडिया, ये पाकिस्तान, बीच वाला क्या होगा? यस वेरी गुड, ये हो जाएगा अल्फा प्लस गामा। क्या होगा? अल्फा प्लस गामा। क्लियर है? अब इस रेंज में है, मतलब अगर देखिए यूटेक्टॉइड रिएक्शन क्या है कि अगर यहाँ से यहाँ कंपोजिशन क्या होगा, यूटेक्टॉइड होगा ना। अगर इसका यहाँ पे मैं थोड़ा सा छोटा सा स्ट्रक्चर ड्रॉ कर दूँ माइक्रोस्कोप से देखोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा, पॉलीक्रिस्टलाइन मटेरियल जैसा दिखेगा, सिंगल सिंगल, ये स्टेबल रेंज में है। अब इसको अगर मैं यहाँ से ठंडा कर दूँ, यहाँ से इसको अगर मैं ठंडा कर दूँ, ध्यान से देखिएगा, ठंडा करिएगा तो क्या बनेगा, ये तो तय है कि नीचे तो अल्फा है ही, तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर पोजीशन में 0.83% पे हम अगर करते हैं तो हमारे पास अल्फा तो मिलता ही है, साथ में Fe3C भी मिलेगा। क्यों मिलेगा ये भी समझना है। अब देखिए ये ऑस्टेनाइट है और इधर रेंज क्या है, इस रीजन को डिफाइन करिए पहले। ये फुल फ्लेज ऑस्टेनाइट है और इसके बाद इधर जो रीजन है वो क्या है, सीमेंटाइट। ये पूरा रीजन क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस सीमेंटाइट, लेकिन नीचे से इधर ये जो रीजन हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस Fe3C मिल जाएगा। Sorry not alpha, it would be gamma ना, ये गामा आयरन है ना, ये गामा है, ये Fe3C है। This will be gamma plus, this will be gamma plus Fe3C, ठीक है, यही कंपोजिशन मिलेगा। और इसी कंपोजिशन का क्या नाम है, gamma plus Fe3C। This composition, ये इधर पूरा बनेगा, ये पूरा बनेगा ना। This composition is known as ledeburite, ठीक है। और यहां पे अल्फा प्लस Fe3C जो बनता है that is pearlite, pearl pearl जैसा दिखता है, परलाइट भी इसको बोलते हैं। ये हम लोग कल डिस्कस करेंगे। फिंगरप्रिंट जैसा स्ट्रक्चर होता है, अल्टरनेट लेयर होगा अल्फा का और Fe3C का, अल्फा का और Fe3C का अल्टरनेट लेयर रहता है। यहां भी F gamma plus Fe3C का क्या रहेगा, अल्टरनेट लेयर रहेगा। जैसे आप ट्रांसफॉर्मेशन देखो, ये लिक्विड है, यहां पे लिक्विड से डायरेक्ट बनता है, लेकिन इधर से देखोगे पहले लिक्विड है, फिर लिक्विड कुछ ट्रांसफॉर्म होगा गामा में, और उसके बाद फिर जाके वो लिक्विड फिर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा किसमें, सीमेंटाइट में। तो इसलिए बनता है गामा प्लस Fe3C। Clear है ये चीज, गामा प्लस Fe3C। अब ये जो मिला that will be your perlite. ये हो गया यूटेक्टिक यूटेक्टॉइड रिएक्शन 0.83% पे, ये हो गया यूटेक्टिक रिएक्शन 4.3% पे, और ये हो गया peritectic reaction that will be your at 0.18% ना, at the rate of 1493 degree temperature. Clear है? चलिए, अब ये तो मैंने रीजन तो आपको बता दिया। अब इसमें जो सबसे बड़ा दो इंपॉर्टेंट पहलू है जानना कि Cast Iron किसे कहते हैं और स्टील किसे कहते हैं। तो मैंने आपको बताया था प्रीवियस सेशंस में कि 2.1% कार्बन उससे अगर कम होता है तो थ्योरिटिकली उसे क्या बोलते हैं, स्टील बोलते हैं। तो इस 2.1% के लेफ्ट जो कंपोजिशन बनेगा वो सब क्या कहलाएगा, स्टील। और 2.1% के जो दाहिने बनेगा वो सारा क्या कहलाएगा, Cast Iron. ठीक है, अब उसमें दो चीज बताया था, हाइपो और हाइपर। ठीक है, हाइपो छोटा है, सॉफ्ट है, पहले आता है, हाइपर बाद में आता है, लेकिन किसके, तो ये पॉइंट हम कंसीडर करेंगे। ध्यान से देखिएगा, यहां पे मैं कंसीडर करूंगा 4.3% पे, तो 2.1% से इधर पूरा हुआ आपका क्या, Cast Iron. इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं यूटेक्टिक रिएक्शन। ये जो रिएक्शन है एट 4.3 पे क्या हो रहा है, यूटेक्टिक रिएक्शन। अब यूटेक्टिक से लेके 2.1 तक, 2.1% से 4.3 तक क्या होगा, हाइपर, हाइपर, मैंने बताया था प्रीवियस सेशन में, it will be hyper, sorry hypo. तो this will be hypo eutectic Cast iron. इसका रेंज कितना हो जाएगा? 2.1 से लेके कितना? 4.3 परसेंट तक। एग्जाम में क्वेश्चन यही आता है कि हाइपो यूटेक्टिक Cast Iron का परसेंटेज कार्बन बताइए, तो 2.1 से कितना? 4.3 परसेंट पे। इसके बाद यूटेक्टिक पॉइंट के बाद जो मिलेगा that will be hyper ना। तो यहां से जो कंपोजिशन हमको मिलेगा, ध्यान दीजिएगा, यहां से जो कंपोजिशन मिलेगा that will be hyper eutectic ना, and that will be your cast iron. Till कहां तक? 6.67 तक थ्योरेटिकली। हालांकि इस रेंज का तो हम यूज भी नहीं करते, बहुत हार्ड एंड ब्रिटल हो जाएगा, लेकिन आपको क्वेश्चन यही आएगा कि बताइए हाइपर यूटेक्टिक Cast Iron में कार्बन परसेंट कितना है। तो पहले सोचना है रिएक्शन कौन सा है, तो यूटेक्टिक तो 4.3, हाइपर तो 4.3 से लेके 6.67 तक। उसके बाद हाइपो यूटेक्टिक, तो यूटेक्टिक कितना है 4.3 पे, उससे पहले कितना, कहां तक 2.1 तक, तभी Cast Iron है। इसलिए क्या हो जाएगा? सिमिलरली मैंने आपको बताया था लास्ट सेशन में 0.83 हमारा है यूटेक्टॉइड रिएक्शन, तो यूटेक्टॉइड से पहले that will be hypo eutectoid steel, और इसके बाद कहां से 0.83 से 2.1 तक क्या हो जाएगा? हाइपर यूटेक्टॉइड स्टील। ठीक है, जगह नहीं है, इसको अगले स्लाइड्स में लिखूंगा मैं, जहां पे मैं रिएक्शन मेंशन करूंगा वहां पे इस रेंज को और मैं बताऊंगा। ठीक है, जगह थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। अब ध्यान देना है कि यहां पे एक बार फिर से समझिए, मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी देखिए, ये हमारा सबसे बड़ा रेंज है, कौन है? गामा, और यही हमारा, और इसका सॉल्युबिलिटी देखो कहां तक है, ये कहां तक सिंगल आता है, लगभग 2.1 परसेंट तक। तो एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है कि गामा आयरन में मैक्सिमम कार्बन कितना सॉल्युबल हो सकता है, तो उसका अकेला क्षेत्र कहां तक है, 2.1 परसेंट, मतलब इतना तक वो क्या है, मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी है। क्लियर? मतलब स्टील का वैरायटी देखो 2.1 परसेंट से लेके इधर तक गामा हर एक रेंज में आ रहा है, यही हमारा मेजर वर्किंग स्टील होता है। क्लियर है? उसी तरह आपसे पूछेगा डेल्टा में मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी ऑफ कार्बन, तो देखो डेल्टा का सिंगल रीजन कहां तक है, that will be 0.1 percent तक, that will be the maximum solubility. इधर पूछेगा अल्फा में मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी, अल्फा का सिंगल फेज कहां तक है, नीचे है 0.008 और ऊपर कहां तक है 0.025, दोनों में कौन सा बड़ा है, 0.025। ये हो गया इसका मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी। तो एक सवाल सॉल्युबिलिटी पे भी रहता है Iron Carbon Diagram से। क्लियर है? फिर पूछेगा what will be the stable range of gamma iron, तो गामा आयरन का स्टेबल रेंज देख रहे हो 910 से कितना है, 1400 तक है। ठीक है, तीन रिएक्शन हो रहे हैं, पेरिटेक्टिक, यूटेक्टिक, यूटेक्टॉइड, ठीक है। यूटेक्टॉइड पे कितना परसेंट कार्बन पे होता है? 0.83। क्या बन रहा है? अगर रिएक्शन को समझेंगे क्या हो रहा है, तो गामा आयरन है, ठंडा कर रहे हो मतलब नीचे आओ, कहां आओ? 0.83 पे क्या मिल रहा है? एक सॉलिड सॉल्यूशन मिल रहा है, किसका? अल्फा और सीमेंटाइट का, ठीक है। यही गामा ठंडा होके क्या बन रहा है? Alpha plus cementite. Alternate layer रहता है, प्लेट जैसा रहता है, एक लेयर अल्फा का, फिर Fe3C का, एक अल्फा का, Fe3C का, अल्टरनेट लेयर। और उसको देखोगे माइक्रोस्कोप में फिंगर जैसा लखा देगा, फिंगर प्रिंट जैसा। ये हमारा हो गया परलाइट, वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखो इस पॉइंट पे परलाइट बन रहा है, अल्फा 0.83 पे क्या बन रहा है? परलाइट। और इधर रीजन क्या है? अल्फा। तो इस बीच का रीजन क्या होगा बताइए? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बच्चा कंफ्यूज होता है इस रीजन को। इधर है अल्फा और 0.83 पे क्या बन रहा है? परलाइट। तो इस रेंज में क्या बनेगा? नीचे नीचे आइए, ये जो अल्फा प्लस गामा है समझना है, ये 727 तक है। ये जो रीजन है हमारा 727 से लेके रूम टेम्परेचर तक, यहां पे एक इंपॉर्टेंट रीजन बन रहा है, मैं लिख रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। फेराइट, फेराइट प्लस पियरलाइट कहां से आ रहा है? देखो यहां पे क्या बन रहा है, इस जगह पे रेड लाइन पे जो बॉर्डर है वो किसका है? परलाइट का है। इधर क्षेत्र किसका है? अल्फा का है। तो बीच में क्या होगा? अल्फा को ही फेराइट बोलते हैं, alpha iron is your ferrite. तो इस रीजन में क्या हो जाएगा? फेराइट प्लस परलाइट। क्लियर? और इस रीजन में, इस रीजन में 0.83 से 2.1, मतलब अगर इधर ध्यान देखो, ये कौन सा स्टील है? Hypo eutectic, sorry hyper eutectoid steel, hyper eutectoid steel. यहां से ठंडा करेंगे तो यहां इस रीजन में नीचे क्या बनेगा? पियरलाइट है, इधर सीमेंटाइट है, पियरलाइट है, यहां सीमेंटाइट है, बीच में क्या बनेगा? पियरलाइट प्लस सीमेंटाइट। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, अगर आप क्वेश्चन बैंक बनाए होंगे तो आपको समझ में आएगा। This will be pearlite plus Fe3C। ठीक है, समझ में आ रहा है रीजन, कैसे रीजन लिख रहे हैं? बिल्कुल इंडिया पाकिस्तान जैसा है ना, आपको बैरियर समझना होगा। और सिंगल फेज, इधर हमारा पियरलाइट यहां है तो इस जगह पे आके हमारा सीमेंटाइट है, इसीलिए इस रीजन में। अब इसके इधर इसलिए नहीं लिख रहे हैं क्योंकि ये Cast Iron रीजन है, ये हम सिर्फ इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, स्टील में हम बात कर रहे हैं, स्टील स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। तो क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि हाइपर यूटेक्टॉइड स्टील को ठंडा में करूंगा तो क्या मिलेगा, क्या बनेगा? परलाइट प्लस सीमेंटाइट। इधर गामा आयरन को 727 के नीचे ठंडा करूंगा लेस देन 0.83% पे, अब दे देगा 0.6% पे, 0.7 पे, तो आपको समझना है हिंट क्या दे रहा है, इस तरफ इधर क्या बन जाएगा? फेराइट प्लस परलाइट। दूसरा तरीका, जितना कार्बन कम होगा फेराइट ज्यादा होगा, तो परलाइट में जोड़ देना है, फेराइट कम कार्बन वाला होता है, और जितना कार्बन ज्यादा होगा आपको पता है सीमेंटाइट बढ़ेगा, तो उसको परलाइट प्लस सीमेंटाइट कर देना है। ये आपका पूरा कंप्लीट हो गया Iron Carbon Diagram, ठीक है। तीन मेजर स्ट्रक्चर याद रखेंगे, परलाइट बन रहा है 0.83 यूटेक्टोइड का आउटकम क्या है? यूटेक्टोइड पे कौन सा माइक्रो कंस्टिट्यूएंट्स बनता है स्टील का? That will be pearlite. इधर अल्फा प्लस Fe3, इधर हमारा क्या बन रहा है? गामा प्लस Fe3, इसका क्या नाम है? लीडेबुराइट। बट ये मैं बता रहा हूं ऑलरेडी 4.3% कार्बन पे है, ये Cast Iron का एक्सट्रीम रूप है ना, ज्यादा है, इधर इसका यूज उतना नहीं है, इसलिए इस रीजन का स्टडी हम नहीं करते। हमारे लिए स्टडी वाला रीजन कौन है? 2.1% से इस तरफ।